हाफे पेंट पर दिलिए बे, शर्ट मार दिलिए हाफे पेंट पर। तो पानी पानी में कौन फुल पैंट और पंजाबी पजामा चलते।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं anubhavi aankhen news और मैं हूं आपके साथ Santosh Gupta. आइए देखते हैं न्यूज फास्ट बिहार में क्या है कुछ खास। बिहार बाढ़ और हाहाकार, न जाने क्यों बिहार के नसीब में लिख सा दिया गया है। कोसी सीमांचल के तमाम नदियों में बारिश के मौसम में उफान आती है। नेपाल से भी छोड़ा जाने वाला पानी भी इन नदियों के बाढ़ का कारण बनती है और जनजीवन इसके आसपास के लोगों के लिए अस्त व्यस्त हो जाता है। लोग परेशान हो उठते हैं। हम बात कर रहे हैं बिहार के कटिहार के बरारी प्रखंड के मोहना चांदपुर पंचायत की, जहां बाढ़ का पानी घुस आया है। लोग भयाक्रांत है। बता दें कि बाढ़ के पानी घुसने से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। आज़ादी के बाद भी लोगों का जीवन कष्टमय है।
सब भासी रहलो छै।
हमरा सबके कोई साधन नहीं छै, लाभ कुछ नहीं छै, डूबी रहलो छी हमरा सब।
कोई नहि डूबी रहलो छै। कुंडी कानी में घर छै, नदी के
हमरा सबके नदी कानी में घर छै।
किनारी पर हमरा घर छै आ किना घर हमरा कथी के भासी रहलो छै।
बता दें कि बहुत से विधायक और सांसद भी आए गए, लेकिन कटिहार के बरारी प्रखंड के मोहना चांदपुर पंचायत की स्थिति जस की तस बनी हुई है। हर साल इस पंचायत में बाढ़ का पानी आकर जनजीवन को अस्त व्यस्त कर देता है। कुछ ऐसी ही भयावह स्थिति इस बार भी बनती जा रही है। कारी, कोसी और गंगा नदी के जलस्तर में वृद्धि होने के कारण मोहना चांदपुर पंचायत के 8 नंबर वार्ड से 17 नंबर वार्ड तक बाढ़ का पानी घुसकर जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। तेजी से बाढ़ का पानी बढ़ते देख लोग अपने घर छोड़कर ऊंचे स्थान को जाने को मजबूर हैं। वहीं स्थानीय लोगों ने बताया कि अभी तक शासन प्रशासन की तरफ से किसी भी प्रकार की सहायता मुहैया नहीं कराई गई है। कोई भी पदाधिकारी देखने तक नहीं पहुंचे कि हम लोग किस हाल में हैं। सरकारी नाव मिली है, ना ही कोई डॉक्टर आए हैं, जिस कारण पीड़ित लोगों को इलाज के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। बता दें कि पानी में चापाकल तथा सरकारी नल डूब चुकी है, जिस कारण शुद्ध पेयजल की समस्या खड़ी हो गई है। कठिनाइयों में पीड़ित परिवारों ने जिला प्रशासन से सरकारी नाव और शुद्ध पेयजल की गुहार लगाई है कि कुछ मदद कीजिए ताकि जीवन पटरी पर लौट सके। अब देखना होगा कि कटिहार के इन लोगों की समस्याओं को प्रशासन किस तरह लेती है और क्या कुछ मदद पहुंचा पाती है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार इनकी पीड़ा को कम करने के लिए प्रशासन क्या कुछ ठोस कार्रवाई करती है।
ब्यूरो रिपोर्ट, anubhavi aankhen, कटिहार। हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए anubhavi aankhen news और पढ़ते रहिए अनुभवी आंखें अखबार। सोशल साइट्स ऑनलाइन चैनल पे जाकर आप हमारे चैनल्स को देख सकते हैं, लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। दोस्तों, आप हमसे जुड़ने के लिए अपना पासपोर्ट साइज फोटो और एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी हमें भेज दें और हमसे जुड़ें। हमारे से जुड़ने के लिए इस नंबर पे आप हमसे बात कीजिए। हमारा नंबर है 8826227802।